हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम and welcome to Techsore.
दोस्तों, अगर आप अपने स्क्रिल में विड्रॉ करने जाते हैं अपने बैंक अकाउंट में, यानी कि आपके स्क्रिल में बैलेंस है, जो बैलेंस को आप अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, चाहे वो कोई सा भी बैंक हो, चाहे आईसीआईसीआई हो, बैंक ऑफ बड़ौदा हो, देना बैंक हो या कोई सा भी बैंक हो, आप किस पे भी ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर लिख के आता है you can't withdraw what you don't have, कुछ इस तरीके से लिख कर आता है, या आपके पीसी में तो विड्रॉ होता ही नहीं है। तो बेसिकली मैं बता दूं आपको, अगर आप इंडिया में रहते हैं तो आपको इंडिया के लिए दस डॉलर होना ज़रूरी है आपके स्क्रिल अकाउंट में विड्रॉ करने के लिए। अगर आपका दस डॉलर नहीं होगा तो विड्रॉ नहीं होगा, पर अगर आपका दस डॉलर है फिर भी विड्रॉ नहीं होता है तो दोस्तों आपको ये जानना ज़रूरी है कि स्क्रिल अपने हर ट्रांजैक्शन पे छः डॉलर के करीब लेता है, साढ़े पाँच से छः डॉलर के करीब लेता है। अगर आपके अकाउंट में दस डॉलर है तो उसको अगर आपको ट्रांसफ़र करना है अपने अकाउंट में तो आपकी प्रोसेसिंग फ़ी लगेगी छः डॉलर के करीब, यानी कि चार सौ इक्कीस रुपये आपको लगेंगे विड्रॉ करने के लिए। अगर आपके अकाउंट में सोलह डॉलर होंगे तो ही आपके दस डॉलर ट्रांसफ़र होंगे आपके अकाउंट में और छः डॉलर स्क्रिल ले लेगा अपने पास। तो इस तरीके से आप विड्रॉ कर सकते हैं अमाउंट को, क्योंकि मेरे पास भी यहाँ पर नहीं है पूरे सोलह डॉलर, इसलिए विड्रॉ नहीं हो रहा है। तो आपको मिनिमम सोलह डॉलर रहना चाहिए अपने विड्रॉ करने के लिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब कर दे। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।